अगर आप Amazon एफिलिएट का ब्लॉग चलाते हैं तो उसमें डेफिनेटली आपको इमेजेस ऐड करने की जरूरत पड़ती है, या फिर आप कोई भी प्रोडक्ट रिव्यू की वेबसाइट बनाते हैं, अगर उसमें आप Amazon के प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं तो आपको उसकी प्रोडक्ट इमेजेस की जरूरत पड़ती है। According to lot of different policies of Amazon आप उसकी इमेजेस को डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते। अगर आप ऐसा कुछ करते हैं the chances are very high आपको कॉपीराइट या फिर हो सकता है आपके ब्लॉग पे DMCA या किसी भी तरीके का कोई भी किसी भी तरीके का स्ट्राइक आ सकता है। तो इस चीज को अवॉइड करने के लिए मान लीजिए कि आज अगर Amazon अलाउ कर रहा है, फ्यूचर में नहीं कर सकता है, अभी वो डिटेक्ट नहीं कर रहा है, फ्यूचर में हो सकता है डिटेक्ट करने लग जाए, तो उन सारे केसेस को अवॉइड करते हुए कैसे आप फ्री ऑफ कॉस्ट Amazon की दी हुई प्रोडक्ट इमेजेस को आपके ब्लॉग में यूज करके बिना किसी टेंशन के आपके ब्लॉग को एज इट इज रन कर सकते हैं। अगर इस प्रॉब्लम का आपको सॉल्यूशन चाहिए तो इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको वो डिटेल में बताने वाला हूं, everything step by step. So guys, मेरा नाम है Kirtish Vyas from blogging OS and Supremecampus dot com. अगर आप इस चैनल पे नए हैं, सीखना चाहते हैं ब्लॉगिंग, एफिलिएट मार्केटिंग, यूट्यूब और एसईओ से रिलेटेड एक प्रीमियम कंटेंट, तो बस मेरा सिर्फ एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपनी फीस को पे करें, देन मैं ऐसे वैल्यूएबल कंटेंट आपके साथ में शेयर करता रहूं। तो चलता है विदाउट, uh, किसी डिले के स्क्रीन पे और मैं आपको एवरीथिंग स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। सो मेक श्योर आप एंड तक बने रहे, मैं आपको वो सारे रीजंस बताऊंगा जिससे आपका Amazon अकाउंट भी लिटिल बिट बैन हो सकता है। ओके, हम लोग आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पे। मोस्ट ऑफ द टाइम्स मान लीजिए कि आप ऑलरेडी Amazon एफिलिएट प्रोग्राम को ज्वाइन कर चुके हैं। अगर आपको नहीं पता तो मैं एक प्लेलिस्ट दूंगा जहां पर 27 से ज्यादा स्टेप बाय स्टेप वीडियोस आप कैसे Amazon एफिलिएट ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप स्क्रीन पे देखते हैं, मान लीजिए कि ये पर्टिकुलर वो प्रोडक्ट है, इसको आप प्रमोट करना चाहते हैं, तो ऑब्वियसली इस प्रोडक्ट की एग्जैक्ट इमेजेस आपको मार्केट में कहीं लेने जाओगे तो there might be copyright issues. Okay, उस केस के अंदर मोस्टली लोग क्या करते हैं, इसी इमेज को यहां से कॉपी करते हैं और सिंपली अपने ब्लॉग पोस्ट में जाकर के पेस्ट कर देते हैं। लेकिन अगर आपको नहीं पता तो यहां पर मैंने एक ऑलरेडी पोस्ट पब्लिश कर रखा है 11 रीजन जिससे Amazon आपके अकाउंट को सस्पेंड करता है। उसी सिचुएशन के अंदर अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो वो सारे रीजंस के अलावा मैंने यहां पे यह भी बता रखा है according to every single policy of Amazon कि क्या-क्या पॉलिसी क्या कहती है जिससे आपको ये चीज नहीं करनी है। तो ये गाइड का डिस्क्रिप्शन में, तो ये पर्टिकुलर गाइड है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इस पे भी डिटेल में जाकर के पढ़ सकते हो ऑन ब्लॉगिंग ओएस डॉट कॉम। तो according to the Amazon guide ideally कहता भी है कि आप यूज कर सकते हैं, लेकिन कहीं कहीं पे यह भी कहा जाता है कि there is no such clarity. तो हम कैसे यहां पर इस टाइम पे डिसीजन ले कि कल को जाके कोई पॉलिसी में चेंज आता है तो एटलीस्ट आप उन प्रोडक्ट इमेजेस को यूज करते हो भी आपके ब्लॉग पे कोई इंपैक्ट नहीं आए। तो उस केस के अंदर गाइस मैं यहां पर आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं कि एग्जैक्टली उसको क्या करना है।
और ये जो प्रोसेस है उसको करने के लिए गाइस सबसे पहले आपके पास में Amazon एफिलिएट का अकाउंट होना चाहिए। मतलब अगर आपने Amazon एफिलिएट प्रोग्राम को ज्वाइन कर रखा है तो डेफिनेटली आपके पास एक्सेस होगा। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि मेरा Amazon इंडिया का अकाउंट है। अगर जब भी मैं इस अकाउंट को ब्राउज करता हूं या फिर इस पर्टिकुलर ब्राउजर यूआरएल पे जाता हूं तो आपको दिख सकता है यहां पर सिर्फ एक ही ऑप्शन है, एंड दैट इज कि मैं इस प्रोडक्ट को कॉपी करूं और इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की इमेजेस को मेरे ब्लॉग में ऐड करूं, which is against the policy. So हमारे पास दूसरा तरीका जो बन के आता है वो होता है Amazon एफिलिएट का प्रोग्राम ज्वाइन कीजिए, क्योंकि आप वैसे भी इन प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं आप रेवेन्यू भी बनाना चाहते हैं। तो जब भी आप Amazon एफिलिएट का अकाउंट क्रिएट कर देते हैं और जब आप इस पर्टिकुलर अकाउंट के अंदर लॉग इन करते हैं तो आपको क्या करना है, एक ब्राउजर के अंदर आपको Amazon एफिलिएट का प्रोग्राम का जो आपका अकाउंट है उसको लॉग इन करके रखें, एंड देन सेकंड ब्राउजर के अंदर आपको उस पर्टिकुलर डॉट कॉम है, डॉट इन है, जो भी है, जहां से आपको प्रोडक्ट को पुल करना है उसका खुद का एफिलिएट प्रोग्राम लॉग इन करें। अगर आपको नहीं पता है, Amazon एफिलिएट इंडिया का सेपरेट अकाउंट होता है, Amazon एफिलिएट यूएसए का सेपरेट अकाउंट होता है। तो जिस किसी से भी आपको प्रोडक्ट पुल करना है उसके एफिलिएट प्रोग्राम को, उसके पर्टिकुलर अकाउंट को आपको लॉग इन करना है। देन आप सेकंड ब्राउजर के अंदर उस पर्टिकुलर लिंक को ब्राउज कीजिए, मतलब वो प्रोडक्ट या फिर वो पर्टिकुलर Amazon का मार्केट प्लेस। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहां पे इसको ब्राउज किया। जब भी आप इसको ब्राउज करेंगे तो यहां पे आपको बहुत सारे प्रोडक्ट्स दिखाई देंगे। मान लीजिए कि मुझे यहां पर करना है एक हेडफोन, ओके, मैं चाहता हूं कि मैं किसी हेडफोन की इमेजेस को पुल करूं क्योंकि इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का मैं रिव्यू कर रहा हूं, और वो जो हेडफोन है जिसको मैं प्रमोट करने वाला हूं, मान लीजिए कि ये वाला हेडफोन है, तो आपको क्या करना है, उस पर्टिकुलर लिंक पे क्लिक करना और मेक श्योर करना है कि आपको दूसरे ब्राउजर के अंदर आपका वो ऑलरेडी अकाउंट लिंक्ड हो, ऑलरेडी अकाउंट लॉगिन हो। जैसे ही लॉगिन होता है तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं यहां पर आपको प्रोडक्ट दिख रहा है। अभी आपको इमेजेस को कॉपी पेस्ट करने की जरूरत नहीं है। इंस्टेड हमारे यहां पे दो से तीन तरीके हैं, ओके। तो सबसे पहली चीज, ये फंडा सबसे ज्यादा बेटर इफेक्टिव तब होगा जब आप पर्टिकुलर आपकी वेबसाइट्स या तो ब्लॉगर पे है या फिर वर्डप्रेस पे होस्टेड है, करेक्ट। अगर उन दोनों के अंदर है तो ये आपका काम बहुत ईजी कर देता है। कैसे? एग्जाम्पल के लिए जैसे ही आप यहां पे देखते हैं तो ये पर्टिकुलर इमेज में आपको कॉपी नहीं करना है। इसके अलावा यहां पर तीन ऑप्शंस दिए गए हैं। पहला, आपको इस प्रोडक्ट की एफिलिएट लिंक कैसे चाहिए, in the form of a text. जैसे आप टेक्स्ट क्लिक करेंगे तो आपको नजर आएगा कि यहां पर एक पर्टिकुलर यूआरएल है, इसको आप कॉपी करके आप जहां पे भी प्रमोट करना कर सकते हैं। लेकिन हमें जरूरत है इमेजेस की। इमेज के लिए गाइस आपको यहां पर दूसरा ऑप्शन है कॉल इमेजेस, तो आप सिंपली इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहां पर आपको एक HTML कोड दिया जाता है और ये HTML कोड आपकी साइट पे image with affiliate link paste करेगा। अगर अभी तक आपको ये चीजें नहीं पता थी तो कमेंट डाउन कीजिए कि हमें पहली बार पता लगी, और इसलिए मैं बोलता हूं कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, तभी मैं कुछ इनसाइड इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूंगा। तो यहां पर ये जो HTML कोड है उसको आपकी वर्डप्रेस की वेबसाइट के अंदर पोस्ट करना है।
लेकिन जो लोग बिगिनर है, फर्स्ट टाइम इस सेशन को देख रहे हैं या फिर इस चैनल पे आया, अगर आप आपकी ब्लॉगिंग की जर्नी चालू करना चाहते हैं तो गाइस बहुत सारी होस्टिंग्स रिकमेंडेड है, लेकिन उस केस के अंदर कुछ ऐसे गिने चुने होस्टिंग्स मैं पर्सनली भी यूज करता हूं। तो यहां पर एक और रिकमेंडेशन आपके लिए, और वो है Bluehost का। ये पर्टिकुलर होस्टिंग में भी मेरी कुछ साइट्स अभी भी रिसेंटली होस्टेड है। तो आप जब भी कंफ्यूज होते हैं, एक बिगिनर जिसको वर्डप्रेस के अंदर ब्लॉग बनाना है वो कंफ्यूज होता है कि मुझे किस टाइप की, कौन सी कैटेगरी की होस्टिंग चाहिए, आपको ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, यहां से शेयर्ड होस्टिंग के प्लान को ही परचेस करना है। इसका स्पेशल डिस्काउंटेड या फिर मैं कहूं कि मेरा खुद का एफिलिएट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आप चैनल को क्रेडिट देना चाहें तो। यहां पर आने के बाद गाइज यहां पर एक और चीज है, अगर आपकी साइट पे जो मैक्सिमम ट्रैफिक आ रहा है वो अगर इंडिया से आ रहा है तो आप यहां पे सर्वर लोकेशन इंडिया, अदरवाइज आप यूएसए को चूज कर सकते हैं, जो भी आपको रिलायबल लगता है। ये तभी ज्यादा इफेक्टिव है जब आपकी साइट पे मिलियंस में ट्रैफिक आएगा। तो यहां पर आपके पास डिफरेंट सेलेक्टेड प्लान्स है। अगर मैं यहां पे प्लस प्लान को चूज करता हूं, और Bluehost की खास बात मुझे ये लगती है कि यहां पर आपको एसएसडी स्टोरेज तो मिलता ही है, लेकिन इसके एवरी सिंगल प्लान के अंदर आपको फ्री का डोमेन भी मिलता है, तो आपको डोमेन से अलग परचेस करने की जरूरत नहीं है। इस प्लान के अंदर अनलिमिटेड वेबसाइट्स आप होस्ट कर पाएंगे। जैसे आप सेलेक्ट क्लिक करते हैं आपको सिंपली प्लान को चूज करना है। उस प्लान को चूज करने के बाद में उसके इनसाइड के अंदर आप जितनी लॉन्गर ड्यूरेशन, यहां पे देख सकते हैं आपको फ्री का डोमेन मिलेगा। इसके बाद जितनी लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए आप होस्टिंग को परचेस करना चाहें उतनी चीपर प्राइस में आप होस्टिंग को परचेस कर सकते हैं। और ये मैंने आज फिर से रिकमेंडेड होस्टिंग में इसलिए आपको शेयर किया, इट इज ऑल बिकॉज ये वर्डप्रेस की रिकमेंडेड होस्टिंग है। अगर आप वर्डप्रेस के ऑफिशियल साइट पे जाएंगे तो यहां पर ऑलरेडी Bluehost लिस्टेड है। ओके, तो सिंपल सी चीज, अगर आप टोटली बिगिनर है, Amazon एफिलिएट की जर्नी चालू कर रहे हैं तो आप इसके साथ भी चालू कर सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके बाद आपको आपके वर्डप्रेस वेबसाइट को इस पर्टिकुलर होस्टिंग पे इंस्टॉल करना, जो कि एक वन स्टेप क्लिक प्रोसेस है। उस पर डिटेल वीडियो चाहिए मैं आई बटन में दे दूंगा कैसे वर्डप्रेस को इसके ऊपर इंस्टॉल किया जाए। तो इस तरीके से आपको इसका कुछ बैकग्राउंड दिखाई देगा, जहां पर आपकी जो भी साइट इंस्टॉल है वो दिखाई देगी। आपको सबसे पहले वर्डप्रेस में लॉगिन करना है। जैसे आप लॉगिन करेंगे आप वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में आ जाएंगे। मान लीजिए कि ये कोई नया पोस्ट है जो आप आपकी वर्डप्रेस की वेबसाइट के अंदर पब्लिश करने वाले हैं। तो इस पर्टिकुलर पोस्ट के अंदर अगर आपको Amazon एफिलिएट की इमेजेस को ऐड करना है, मान लीजिए कि यहां पर Amazon affiliate sample image video कुछ भी आपने कंटेंट लिखा, ठीक है। इस कंटेंट को लिखने के बाद में आपको यहां पर इस प्रोडक्ट की लिंक या फिर उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट की इमेज को पेस्ट करना है, राइट, जो कि कॉपीराइट इशू ना दे। तो उस केस के अंदर गाइज आप यहां पे आ सकते हैं और यहां पे आने के बाद ये जो आपका कोड है उसको आपको कॉपी करना है। इस कोड को कॉपी करने के बाद आपके ब्लॉग के अंदर जाए और मान लो कि आप ब्लॉग एडिटर यूज करते हैं, आप सिंपली प्लस के आइकन पे क्लिक करें, यहां पर HTML को चूज करें, कस्टम HTML में जाकर के उस कोड को पेस्ट करें और इसको आप प्रीव्यू में जाके देख सकते हैं किस तरीके से वो इमेज आपकी साइट के अंदर मर्ज हो जाएगा। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज, ये वो इमेज है जो क्लिकेबल है, जिसके साथ आपका एफिलिएट लिंक जुड़ा हुआ है। तो यहां से आप कॉपीराइटिंग के इशू से भी बच जाते हैं और साथ ही साथ आप एक्चुअली एक एफिलिएट लिंक रिलेटेड इमेजेस को आपके ब्लॉग पोस्ट में ऐड कर देते हैं। एग्जांपल के लिए चल लीजिए, ये एक प्रोडक्ट का जो लिंक था मैं इसको पब्लिश करता हूं और अब हम इसको जाकर के देखेंगे कि किस तरीके से दिखेगा जब आपका ये कंटेंट कोई यूजर ब्राउजर के अंदर देखता है। तो एग्जांपल के लिए मैंने जैसे यहां पे व्यू पोस्ट पे क्लिक किया तो you should be able to see here, ये हमारा पोस्ट है जो अभी हमने रिसेंटली रिसेंटली पब्लिश किया किया और यहां पर आप देख सकते हैं ये हमारी इमेज है, ये पर्टिकुलर वन हमारा डिस्क्रिप्शन था। अभी जैसे ही कोई इसको क्लिक करता है अल्टीमेटली ये आपको Amazon की as an affiliate link route कर देता है। तो इस तरीके से आप Amazon के प्रोडक्ट की इमेजेस को आपके कंटेंट में ऐड कर सकते हैं बिना किसी कॉपीराइट के इशू के। ओके, तो अगर आप पहली बार ब्लॉगिंग स्टार्ट करें तो डेफिनेटली इसकी पूरी डिटेल गाइड में दे दूंगा कैसा Bluehost पे सेटअप कर सकते हैं। अगर आप होस्टिंग डिस्काउंटेड प्राइस में परचेस करना चाहे, link is in the description. और एक और इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप मेरी दी हुई एफिलिएट लिंक से इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को परचेज करता है या फिर Bluehost को परचेज करता है तो ऑब्वियसली आप यहां पर आ सकते हैं bloggingos.com ऑफर पे और आपको ये सारे स्पेशल बोनसेस मेरी तरफ से शेयर किए जाएंगे। इसके लिए आप ये वीडियो जरूर देखें जहां पर इंस्ट्रक्शन है आप कैसे उसको क्लेम करेंगे। सिंपली आपका जो इनवॉइस कॉपी आपको यहां पे गूगल फॉर्म के वाया फिल करना है। तो होप कि आपको यहां पर एक इनसाइड आइडिया लगा कि कैसे कॉपीराइट के इशू को अवॉइड करते हुए आप Amazon एफिलिएट की इमेजेस को यूज कर सकते हैं। और एक और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, यही एक प्लेटफॉर्म नहीं है, अगर आप कोई रैंडम प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं या फिर किसी रैंडम ब्लॉग पोस्ट को पब्लिश करने के लिए आपको इमेजेस की जरूरत है, फिर से मैं आई बटन में एक दूसरा वीडियो लिंक को डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उससे आप ये समझ सकते हैं कि वो फ्री प्लेटफॉर्म जहां से आप आपके ब्लॉग के लिए फ्री में इमेजेस गेन कर सकते हैं विदाउट किसी कॉपीराइट इश्यूज को लेकर के। होपफुली आज के वीडियो के अंदर आपको ये इंफॉर्मेशन हेल्पफुल लगी होगी। अगर ऐसे धमाकेदार वीडियोस आपको आगे भी चाहिए तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपना ओपिनियन बताना मत भूलिएगा। क्या आप इस पर्टिकुलर कैटेगरी को यूज करते थे या अभी आपने पहली बार इसको यहां से सुना है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।